Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 79 को आज हम कंप्लीट करेंगे। ओके, इससे पहले मैं 78 क्वेश्चन तक का जो वीडियो है मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम हंड्रेड क्वेश्चंस का सीरीज़ कर रहे हैं जो कि आपके लास्ट ईयर TET exam में जो मैथ के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। Okay, different different TET exam से हमने मैथ के क्वेश्चन लिए, हर एक वीडियो में एक नया क्वेश्चन। इसका मतलब क्या हुआ, 79 आज हम कंप्लीट करें, इसका 79 कॉन्सेप्ट इन बेसिस पे हम क्वेश्चन को कर चुके हैं। तो प्लीज़ जाके देख लीजिएगा। मोस्टली क्या होता है CTET में आपके इसी तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। अगर टेट के अलावा कहीं भी अगर ये टॉपिक रहते हैं तो बिलीव करिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, चाहे आपका CTET का जो एग्जाम दिसंबर से जनवरी तक चले या फिर नेक्स्ट जो अपकमिंग TET exam है, क्योंकि मैथ का जो आपका सिलेबस है वो तो सेम रहता ही है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करिए, जिससे कि क्या हो सब लोग अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिए। ओके, ये क्वेश्चन आपसे CTET में लगातार तीन साल पूछा गया है, देख लीजिए डिजिट चेंज हुई है, कॉन्सेप्ट क्या फॉलो होगा वो हम बताएंगे। तो चलिए देखो क्वेश्चन आपसे किस तरीके से ये पूछा गया है और कैसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 79, तो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था 210 के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योगफल क्या होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने दोनों लैंग्वेज में लिख रखा है, ओनली मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में ही दोनों मैंने लैंग्वेज लिखी हुई है, क्योंकि देखो दोनों लैंग्वेज में लिखता हूँ तो पेपर का जो स्क्रीन दिखाई देगा ना आपको तो वो कंप्लीट सॉल्यूशन आ नहीं पाएगा, इसीलिए क्या किया मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में ही आपको लैंग्वेज दोनों की लिख रखी है, ठीक है। मैं इसको भी रीड कर देता हूँ। The sum of all positive factors of 210, ठीक है, 210 के जितने भी आपके धनात्मक गुणनखंड यानी कि फैक्टर बनेंगे वो आपको बताने। ये क्वेश्चन आपसे CTET 2014 में पूछा गया है। जो अगला क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ, ये क्वेश्चन आपसे CTET 2015 एंड लास्ट इस वीडियो में थर्ड क्वेश्चन जो हम करेंगे वो 2012 में पूछा गया। देख लीजिए सिमिलर यही question same pattern digit change हुई है, लगातार कंटिन्यू पूछा गया है और हो सकता है मे बी पॉसिबल आपसे इस साल ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। 210 के सबसे पहले क्या करना है आपको इनके फैक्टर करने हैं, ठीक है। मैंने ऑलरेडी तीनों क्वेश्चंस के फैक्टर कर रखे जिससे कि हमारा टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। ओके, सबसे पहले क्या करना है आपको फैक्टर करने हैं, क्या फैक्टर भी प्राइम फैक्टर में करने हैं, ठीक है। जो भी आपको नंबर गिवन है उसके आपको प्राइम फैक्टर करने हैं, ठीक है। तो देखिए प्राइम फैक्टर हमने किए हैं तो हम यहाँ लिखेंगे 210 is equal to two multiply three Okay, multiply five and multiply seven. हमने यहाँ पे क्या किया है, जो भी हमारा नंबर गिवन होता है उसको आपको प्राइम फैक्टर में ब्रेक करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे टू का पावर कितना है आपका, वन है, और थ्री का पावर भी वन है, एंड फाइव का पावर भी वन है, और सेवन का पावर भी यहाँ पे वन है, ठीक है। पहले क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से समझ लीजिए, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो देखिए दोनों क्वेश्चन को आप इजीली तरीके से कर सकते हो। ओके, मुझे समझाने में टाइम लग सकता है, लेकिन जब आप समझ जाओगे तो बिलीव करिए आप कम समय में जल्द से जल्द इसको आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले प्राइम फैक्टर कर ली, उनकी पावर लिख ली। अब आपका यहाँ से ट्रिक अप्लाई होने वाला है। कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, ट्रिक समझ लीजिए, जो आपको बेहतर लगता है उस तरीके से आप समझ लीजिए। ओके, तो देखिए टू का पावर यहाँ पे कितना है, वन है, तो क्या करेंगे, जो पावर है उसमें आपको एक ऐड करना है, मतलब टू का पावर टू, और फिर आपको एक माइनस करना है, डिवाइड में आपको लिखना है टू माइनस का वन। ओके, now multiply, अब थ्री का पावर यहाँ पे कितना है, वन, तो पावर में आप एक ऐड कर दीजिए, थ्री का पावर टू और एक माइनस करना है इसे। ओके, और डिनोमिनेटर में लिखना है three minus one. Now similar five के साथ करना है आपको, फाइव की पावर कितनी है, वन, तो फाइव की पावर टू माइनस का वन और डिवाइड में आपको लिखना है फाइव माइनस का वन। ओके, मल्टीप्लाई का साइन, फिर आपको लिखना है सेवन का पावर कितना है पे वन, एक ऐड करिए सेवन की पावर टू माइनस का वन अपॉन सेवन माइनस का वन। ओके, उम्मीद है आपको सब कुछ यहाँ तक तो क्लियर होगा, ठीक है। तो ना अब आगे बढ़ते हैं कैलकुलेशन पे। देखिए टू की पावर टू जो होती है आपकी कितनी होती है, फोर होता है। टू का पावर टू कितना होता है, फोर होता है। फोर माइनस वन कितना हो गया आपका, फोर माइनस वन आपका हो गया three, three upon two minus one कितना हो गया, वन। ओके, सिमिलर आगे इसको भी सॉल्व करिए, थ्री की power two nine minus one आपका हो गया eight, eight upon two. Okay, multiply का साइन, फाइव की पावर टू यानी कि twenty five, twenty five minus one, twenty four, twenty four upon four, five minus one four होता है। ओके, मल्टीप्लाई का साइन, सेवन की power two forty nine, forty nine minus one forty eight, forty eight upon आपको मिलेगा seven minus one six. Okay, अब आपका जो रिमेनिंग पार्ट है इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। सिक्स से आपका बच्चा सिक्स से एट टाइम कट हो गया, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, फोर से आपका ये सिक्स टाइम, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर और टू से आपका ये फोर टाइम कट हो गया। ओके, रिमेनिंग पार्ट आप लिखिए, जब आप लिखोगे you will get three multiply four multiply six multiply eight, and जब आप इन सब का आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो तब आपको फाइनल आंसर मिलेगा, आंसर मिलेगा आपको फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, यानी कि जो आपका ऑप्शन है यहाँ पे वो ऑप्शन यहाँ पे आपका डी करेक्ट हो चुका है। ओके, उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। तो चलिए अगर कोई भी डाउट है तो अगले क्वेश्चन में आपका क्लियर हो जाएगा। ओके, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन देखिए सेवेंटी सिक्स का अगला ही पार्ट, इसको समझ लीजिए। दो क्वेश्चन और हैं इस वीडियो में, तो आपका जो भी डाउट रहेगा ना सारा क्लियर हो जाएगा। अब देखिए अब नाइन्टी सिक्स है, ठीक है, नाइन्टी सिक्स के आपको पहले प्राइम फैक्टर करने हैं।
देखिए मैंने यहाँ पे दोनों के फैक्टर कर दिए जिससे कि हमारा टाइम कम वेस्ट हो, ठीक है। तो आपको क्या करना, सबसे पहले 96 के आपको फैक्टर कर लेने हैं। आपने क्या किया, 96 के फैक्टर कर लिए, फैक्टर वो भी प्राइम करने हैं। तो आप यहाँ लिखिए 96 is equal to two आपका कितने टाइम आ रहा है, one two three four five, यानी कि टू आपका आ रहा है टू का पावर फाइव मल्टीप्लाई थ्री, ओके। यहाँ पे थ्री का पावर कुछ भी नहीं है तो हम पावर को काउंट करेंगे वन, ओके। किसी भी नंबर की पावर नहीं होती है तो वो हमारी पावर वन हो जाती है, ठीक है। अब अपना कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो करना क्या है, गुणनखंड निकालने के लिए सभी धनात्मक गुणनखंड को निकालने का योगफल का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, वो होता है आपका टू की पावर यहाँ पे कितनी है प्राइम फैक्टर्स में फाइव है, पावर में आप एक ऐड कर दीजिए, टू की पावर सिक्स माइनस वन अपॉन क्या करोगे फिर टू माइनस का वन मल्टीप्लाई का साइन, फिर यहाँ पे देखो थ्री का पावर कितना है वन, वन में एक ऐड करिए थ्री का पावर टू और एक माइनस कर दीजिए, अपॉन में क्या लिखना थ्री माइनस का वन, ओके। उम्मीद है सब कुछ यहाँ तक आपका क्लियर होगा। तो आगे बढ़ते हैं, टू का पावर सिक्स आपका होता है सिक्सटी फोर, ठीक है, सिक्सटी फोर माइनस का वन होता है sixty three, sixty three upon two minus one आपका वन हो गया, मल्टीप्लाई का साइन थ्री का पावर टू नाइन होता है, nine minus one eight, eight upon हो गया टू, ओके। अब सिंपल सी बची हुई कैलकुलेशन, उम्मीद है आप इतना सब तो आप सभी लोग कर ही लोगे और आना भी चाहिए, ठीक है। सिक्सटी थ्री मल्टीप्लाई बाई फोर, तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो you will get four three ज़ा ट्वेल्व एंड फोर सिक्स ज़ा twenty four and twenty five, two hundred fifty two इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, ओके। तो देख लीजिए किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा और आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, जिससे कि क्या हो जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए भी हेल्पफुल रहे, ओके। और साथ साथ नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, फिर अपने सेशन को हम कंप्लीट करेंगे। लास्ट क्वेश्चन हमारी वीडियो का ये है, हंड्रेड के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योगफल आपको बताना है। जैसे कि हमने बताया था ये क्वेश्चन आपसे CTET 2012 में पूछा गया है, तो देख लीजिए इस तरीके के क्वेश्चन बनते, हो सकता है इस साल आपसे पूछ ले जाएँ, ठीक है। हम आपको मैथ पैडागॉजी क्वेश्चन भी आपको देंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ओके। आई होप आप सभी लोग अब इसको तो समझ ही गए होंगे। तो ना सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो गिवन नंबर होता है उसके प्राइम फैक्टर कर लेते हैं। हमने यहाँ पे हंड्रेड के प्राइम फैक्टर कर लिए हैं, ठीक है। तो now I can write hundred is equal to, हम क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड को लिखेंगे प्राइम फैक्टर में, टू का पावर टू इंटू फाइव की पावर टू। हमने क्या किया, हंड्रेड के यहाँ पे प्राइम फैक्टर कर लिया, उनको पावर को अकॉर्डिंग लिख लिया, ठीक है। तो ना अगला अब हमारा जो कॉन्सेप्ट है निकालने का वो यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। टू का पावर कितना है, टू, पावर में आप एक ऐड करिए, कितना हो गया टू का पावर थ्री और वन माइनस कर दीजिए, ओके। और यही आपके बेस वाले नंबर यहाँ लिख दीजिए, टू माइनस का वन मल्टीप्लाई फाइव की पावर कितनी है टू, एक ऐड करो फाइव की पावर थ्री माइनस वन करिए और डिनोमिनेटर में लिखिए फाइव माइनस का वन, ओके। अब तो आपको सब कुछ समझ आ ही गया होगा, ओके।
नाउ टू का पावर थ्री कितना होता है, एट, एट माइनस वन आपका हो गया कितना, seven, seven upon two minus one आपका हो गया वन। ओके, मल्टीप्लाई फाइव की पावर थ्री, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा one hundred twenty five, one hundred twenty five में से वन माइनस करोगे तो you will get one hundred twenty four, five minus one आपका हो गया फोर। ओके, अब यहाँ से आप इसको कट कर लीजिए, सिंपल सी कैलकुलेशन, फोर से आपका कट होगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड फोर वन ज़ा फोर। अब रिमेनिंग पार्ट क्या रह गया आपका, सेवन मल्टीप्लाई थर्टी वन। जब आप इनका मल्टीप्लाई करोगे तो you will get seven one ज़ा सेवन और सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, यानी कि टू हंड्रेड सेवनटीन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो देख लीजिए इस तरीके से इन क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना एग्जाम में अगर आपसे पूछे जाते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए क्वेश्चंस के साथ, एक और नए कॉन्सेप्ट के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.